प्राणों से प्यारे विद्यार्थियों, साथियों, आज हम चर्चा करेंगे माँर्टन कैपलान के अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था के छह मॉडल या प्रतिमान। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था को समझने के लिए सबसे पहले अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था का अर्थ समझना होगा, उसके बाद में अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था की पूर्व धारणाओं को समझना होगा और इसके बाद में अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था का माँर्टन कैपलान ने जो मॉडल दिए छः, इन छह मॉडलों को समझना अति आवश्यक है। आज हम केवल माँर्टन कैपलान ने अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था का विश्लेषण करने के लिए जो छह मॉडल दिए हैं, उन छह मॉडल अर्थात प्रतिमान को समझाएंगे। प्राण से प्यारे विद्यार्थियों, माँर्टन कैपलान के जो अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था के छह मॉडल हैं, इनको यदि हम अच्छे से समझ जाते हैं तो अंतर्राष्ट्रीय राजनीति को, अंतर्राष्ट्रीय संबंधों को, अंतर्राष्ट्रीय घटनाओं के विश्लेषण को हमें किसी भी रूप में मतलब समझने में दिक्कत नहीं आ सकती है। अर्थात जब हम अंतर्राष्ट्रीय राजनीति का विश्लेषण करेंगे तो विश्लेषण करने में, उसे समझने में हमें कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं आएगी, बशर्ते कि हम माँर्टन कैपलान के अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था के छः मॉडलों को अच्छे से समझ सकें। मैंने इसी कारण मेरे प्राणों से प्यारे विद्यार्थियों के लिए माँर्टन कैपलान के अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था के छः मॉडलों को ध्यान में रखते हुए ये आपके लिए डायग्राम बनाया है। इस डायग्राम से आप छः के छः मॉडल को आसानी से समझ सकते हैं और पृष्ठभूमि के रूप में सभी बातें मैंने यहाँ पर नोट कर दी हैं। तो सर्वप्रथम प्राणों से प्यारे विद्यार्थी, प्रतिदिन जो एक लेक्चर मैं मेरे यूट्यूब चैनल पर अपलोड करता हूँ उसकी जानकारी सूचना आपको प्राप्त हो सके, इसके लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कीजिएगा। आशा करता हूँ आपने सब्सक्राइब कर दिया होगा। Thank you very much, thank you very much. Yes dear students, ध्यान दें, जैसा कि मैंने यहाँ नोट किया है माँर्टन कैपलान, इसे वास्तविक रूप में मोर्टन कैपलान भी बोलते हैं, मोर्टन कैपलान बोलते हैं। तो आप लिखेंगे मोर्टन कैपलान के अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था के छह मॉडल, lecture नंबर इक्कीस, पार्ट नंबर थ्री, अर्थात अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था का ये पार्ट नंबर थ्री है, ये आपको ध्यान रखना है। आज हम केवल माँर्टन कैपलान के अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था के छह मॉडलों को समझाएंगे, लेकिन ये छह मॉडल समझने के लिए पहले इसकी पृष्ठभूमि के रूप में दो तीन बातें समझना अति आवश्यक है। सबसे पहले तो ये जानना जरूरी है, आज भी जरूरी है इस लेक्चर में भी, कि अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था कहते ही किसे। तो मैंने प्रारंभ में यही बात नोट की है बेटा, क्या कि अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था कर्ताओं एवं इकाइयों, कर्ता कौन होते हैं, अंतर्राष्ट्रीय राजनीति का अभिनेता कौन होता है, एक्टर कौन होता है, राष्ट्र राज्य तो होते हैं, देश होते हैं, हैं भारत, अमेरिका, चीन, रूस, फ्रांस, जो भी है। तो अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था कार्यकर्ताओं एवं इकाइयों के मध्य अंतर क्रियाओं से बनी है। अब कार्यकर्ता में इकाई मीन्स राष्ट्र राज्य और उनके हित, तो सभी राष्ट्र राज्य अपने अपने हितों की सुरक्षा के लिए ही अन्य राष्ट्र राज्यों से अपने संबंध स्थापित करते हैं और इसके आधार पर जो विचार होते हैं, जो व्यवहार होते हैं, उभर कर सामने आते हैं, उससे ही एक संबंधों का समुच्चय बनता है और उस संबंधों के समुच्चय को ही, उस संबंधों के समुच्चय को ही अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था कहा जाता है। ध्यान रखेंगे, इसको अंतर्राष्ट्रीय राजनीतिक व्यवस्था नहीं कहेंगे आप, केवल अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था कहेंगे। इसको इंटरनेशनल पॉलिटिकल सिस्टम नहीं कहेंगे, इसको केवल इंटरनेशनल सिस्टम ही कहा जाएगा। मैं बार बार ये बात आपको बता रहा हूँ, पिछले लेक्चर में मैंने आपको कहा है, कुछ किताबों में अंतर्राष्ट्रीय राजनीतिक व्यवस्था इंटरनेशनल पॉलिटिकल सिस्टम का प्रयोग किया गया जो कि गलत है, क्योंकि पूरी दुनिया के लिए कोई भी एक ऐसा राष्ट्र राज्य नहीं है जो कि बाध्यकारी रूप में निर्णय ले सके, इसलिए इसको केवल अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था कहा जाएगा। तो बेटा फिर से बता रहा हूँ मैं, अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था कार्यकर्ताओं में इकाइयों, कार्यकर्ता कौन होते हैं मैंने आपको कई बार बता दिया कि जब अंतर्राष्ट्रीय राजनीति का अध्ययन करेंगे तो अंतर्राष्ट्रीय राजनीति का कार्यकर्ता या उसका एक्टर या प्राथमिक अभिनेता राष्ट्र राज्य होता है। तो इसका मतलब कार्यकर्ता यहाँ राष्ट्र राज्य है। कौन है? राष्ट्र राज्य, जैसे भारत, अमेरिका, चीन, जो भी देश है। कार्यकर्ता एवं इकाइयाँ, क्योंकि इसके अंतर्गत और भी हम ये कहेंगे कि यहाँ जो अभिनेता होते हैं वो राष्ट्र राज्य भी होते हैं, इसी के साथ में राष्ट्रोपरि राष्ट्रोपरि इकाइयाँ भी होती हैं। जैसे राष्ट्रोपरि में आएगा संयुक्त राष्ट्र संघ है, क्षेत्रीय संगठन है जैसे सार्क, आसियान है इत्यादि, बहुत सारे संगठन इसके अंतर्गत सम्मिलित हो जाते हैं। तो वास्तव में अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था कार्यकर्ताओं में इकाइयों के मध्य अंतरक्रियाओं से बनी है। मतलब ये कार्यकर्ता और इकाइयों के बीच में जो अंतरक्रिया होती है उस अंतरक्रियाओं से ही अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था बनती है। उन अंतरक्रियाओं का जो समुच्चय होता है वो समुच्चय ही अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था कहलाता है। ये बात आपको ध्यान में रखनी है, ठीक है। बाकी मैंने पीछे अच्छे से अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था का समझा दिया है, आप पिछले लेक्चर देख सकते हैं, ठीक है बेटा। अब हम आगे बढ़ते हैं। माँर्टन कैपलन, इसको माँर्टन कैपलान भी कह सकते हैं, माँर्टन कैपलन भी कह सकते हैं। तो मार्टन, मैंने यहाँ कैपलन ही लिखा है, माँर्टन कैपलन या माँर्टन कैपलान भी कह सकते हैं। माँर्टन कैपलन का अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था दृष्टिकोण कई सैद्धांतिक मान्यताओं पर आधारित है। मतलब माँर्टन कैपलान के अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था के मॉडल को, जो छह मॉडल दिए इनको अच्छे से समझें या अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था के सिद्धांत को अच्छे से समझें। इसके लिए सबसे पहले ध्यान रखना जरूरी है कि अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था दृष्टिकोण कई सैद्धांतिक मान्यताओं पर आधारित है। ये कौन कहता है? माँर्टन कैपलान कहता है कि भाई ये चार सैद्धांतिक मान्यताएं, इन चार सैद्धांतिक मान्यताओं के ऊपर अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था दृष्टिकोण आधारित है। जैसे नंबर एक है, अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था के अंतर्गत व्यवहारों के कुछ विशिष्ट एवं आवर्तनीय, रिपीटेबल, इसको नियमितताएं भी कह सकते हैं। अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था के अंतर्गत व्यवहारों के कुछ विशिष्ट एवं आवर्तनीय, रिपीटेबल, जिसको बार बार दोहराया जाता है, आवर्तनीय मतलब फ्रीक्वेंसी भी बोलते हैं इसको, आवर्ती बोलते हैं, आवर्तनीय समुच्चय का अस्तित्व है। नंबर एक नोट करेंगे बेटा, क्या? अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था के अंतर्गत व्यवहारों के कुछ विशिष्ट एवं आवर्तनीय, रिपीटेबल, आवर्तनीय समुच्चय का अस्तित्व है। अब आप स्वयं देखेंगे जब हम अंतर्राष्ट्रीय राजनीतिक अध्ययन करते हैं तो उसके अंतर्गत कुछ राष्ट्र राज्य ऐसे होते हैं जो कि अपने व्यवहार को बार बार दोहराते हैं। इसी आधार पर चीन की विदेश नीति को आक्रामक विदेश नीति कहा जाता है।
हम्म, जबकि भारत की विदेश नीति के बारे में कहा जाता है कि भारत की विदेश नीति सिद्धांतों पर आधारित है, नो डाउट ये सत्य भी है। तो इस तरीके से आप इसका जो है ये पहला मान्यता होगी। इसके बाद हम दूसरी मान्यता लेंगे, ये व्यवहार मतलब जो ये रिपीटेबल व्यवहार हो रहे हैं, बार बार जो दोहराए जा रहे हैं राष्ट्र राज्यों के द्वारा, ये व्यवहार समुच्चय का रूप इसलिए धारण करते हैं, ये व्यवहार समुच्चय का रूप इसलिए धारण करते हैं कि इस समुच्चय के विभिन्न तत्वों में घनिष्ठ आंतरिक संबंध होता है तथा इनसे अंतर्राष्ट्रीय एवं राष्ट्रीय आवश्यकताओं की समान रूप से पूर्ति होती है। नंबर दो। नंबर तीन, अंतर्राष्ट्रीय व्यवहारों के, बेटा अंतर्राष्ट्रीय व्यवहार का मतलब क्या है? यहाँ सभी राष्ट्र राज्यों के एक दूसरे से संबंध स्थापित किए जाते हैं और इनमें आपस में जो व्यवहार होता है उन व्यवहारों का जो समुच्चय होता है उस समुच्चय को अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था कहते हैं। ठीक है, अंतर्राष्ट्रीय व्यवहारों के समुच्चय अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में भाग लेने वाले लोगों और संस्थाओं के चरित्र एवं उनकी विशेषताओं को प्रतिबिंबित करते हैं। नोट कीजिएगा। तीसरी मान्यता है अंतर्राष्ट्रीय व्यवहारों के समुच्चय अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में भाग लेने वाले लोगों और संस्थाओं के चरित्र एवं उनकी विशेषताओं को प्रतिबिंबित करते हैं। जैसा कि आप यहाँ देखेंगे छह मॉडल में यही बात आएगी। और चौथा जो इसकी मान्यता है वह है अंतर्राष्ट्रीय व्यवहार कई तत्वों जैसे सैनिक तत्व, आर्थिक तत्व, संचार का तत्व, सूचना तत्व, तकनीकी परिवर्तन और जनसांख्यिकी परिवर्तन आदि तत्वों से संबंधित होती है। ध्यान दीजिएगा, अंतर्राष्ट्रीय व्यवहार कई तत्वों जैसे सैनिक, आर्थिक, संचार, सूचना, तकनीकी परिवर्तन, जनसांख्यिकी परिवर्तन आदि तत्वों से संबंधित क्या है, होता है। कौन? अंतर्राष्ट्रीय व्यवहार। मतलब अंतर्राष्ट्रीय व्यवहार सैनिक, आर्थिक, संचार, सूचना, तकनीकी परिवर्तन, सांख्यिकी परिवर्तन इनसे संबंधित होता है। मैंने लिखा है परिवर्तन आदि तत्वों से संबंधित होता है। निश्चित बात है कि अंतर्राष्ट्रीय व्यवहार जो होता है वो डेफिनेटली सैनिक, आर्थिक, संचार, सूचना, तकनीकी और जनसांख्यिकी परिवर्तनों से प्रभावित होता ही होता है। ये जो है माँर्टन कैपलान ने अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था दृष्टिकोण के जो है चार सैद्धांतिक मान्यताएं बताई हैं और ये चार सैद्धांतिक मान्यताएं बताने के बाद माँर्टन कैपलान ने कहा है, क्या कहा है, इधर नोट करेंगे। क्या कहा है बेटा कि इनके आधार पर, किनके आधार पर, इन चार मान्यताओं के आधार पर, मैं फिर कह रहा हूं क्रमबद्ध रूप में इसको समझना है तभी ये मॉडल समझ में आएंगे, छह अन्यथा नहीं समझेंगे आप। और ये छह मॉडल समझ गए अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था को समझने में कतई दिक्कत नहीं आ सकती है। इनके आधार पर, मतलब ये चार मान्यताओं के आधार पर, इनके आधार पर अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था के, शॉर्ट में लिखा है मैंने, अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था के प्रतिमानों की कल्पना की है। मतलब माँर्टन कैपलान ने इन चार सैद्धांतिक मान्यताओं के आधार पर अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था के प्रतिमानों की कल्पना की है। और माँर्टन कैपलान ने कहा है, क्या कहा है कि इसके आधार पर अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था का विश्लेषण संभव है। अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था का, अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था का, अंतर्राष्ट्रीय राजनीति का, अंतर्राष्ट्रीय संबंधों का विश्लेषण संभव है। क्या इसका विश्लेषण संभव है? अंतर्राष्ट्रीय राजनीति को, अंतर्राष्ट्रीय संबंधों को, अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था के इन छह सैद्धांतिक मान्यताओं के आधार पर समझा जा सकता है और इसी के आधार पर इन्होंने अपने क्या छह मॉडल या प्रतिमान दिए हैं। किसके? अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था के। किसने दिए हैं? माँर्टन कैपलान ने। इसलिए अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था के जो मुख्य समर्थक विद्वान है उनका नाम क्या है? माँर्टन कैपलान। और अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था के जो छह मॉडल दिए वो छह मॉडल भी माँर्टन कैपलान ने ही दिए हैं। ये बात आपको ध्यान में रखनी है। नेक्स्ट पहुंचते हैं अब हम आगे। एक बात तो ये होगी इसकी। नंबर दो बात, माँर्टन कैपलान इस व्यवस्था के पांच तत्वों को विशिष्ट मानता है। मतलब माँर्टन कैपलान इंटरनेशनल सिस्टम को समझाने के लिए, अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था को समझाने के लिए, हैं, राष्ट्र राज्यों के बीच में जो अंतरक्रियाएं हो रही है उन अंतरक्रियाओं का जो समुच्चय होता है अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था होता है। तो इस अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था के पांच तत्वों को ये महत्वपूर्ण मानता है। क्या क्या? नंबर एक, व्यवस्था के आवश्यक नियम। मतलब वास्तविक रूप में अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था के कुछ आवश्यक नियम होते हैं, इन नियमों का रूपांतरण होता रहता है, बदलते रहते हैं, कन्वर्ट सिस्टम है ये। और तीसरा है कार्यकर्ताओं का वर्गीकरण करने वाले तत्व। मतलब यहाँ पर जो अंतर्राष्ट्रीय राजनीति के अंदर कार्यकर्ता होते हैं, जैसे कार्यकर्ता भी हम कहेंगे कि राष्ट्रीय कार्यकर्ता होते हैं, हैं राष्ट्रोपरि कार्यकर्ता होते हैं। जैसे मान लीजिएगा एक तरफ हम कहेंगे कि इसके अंतर्गत अंतर्राष्ट्रीय राजनीति का जो प्राथमिक अभिनेता होता है राष्ट्र राज्य होते हैं, और राष्ट्रोपरि में जैसे संयुक्त राष्ट्र संघ, क्षेत्रीय संगठन, सार्क, आसियान, विभिन्न प्रकार के संगठनों सम्मिलित हो जाते हैं। तो कार्यकर्ताओं का वर्गीकरण करने वाले तत्व भी इसमें आएंगे। और इसके बाद में चौथा है सामर्थ्य तत्व भी इसमें आएंगे, और पांचवा है सूचना तत्व। मतलब माँर्टन कैपलान ने अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था के पांच तत्वों को विशिष्ट या महत्वपूर्ण माना है। तो ये पांच तत्व आप नोट कीजिएगा, इसके ऊपर किसी भी रूप में एग्जाम में प्रश्न पूछा जा सकता है। अब हम बात करेंगे माँर्टन कैपलान के अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था के छह मॉडल की। जैसा कि मैंने यहाँ नोट किया है छह मॉडल, और ये छह मॉडल मैंने यहाँ डायग्राम बनाया है। Model number one two three four five six, क्रम से समझना है। नंबर एक, नंबर दो, नंबर तीन, नंबर चार, नंबर पाँच, नंबर छः। ठीक है बेटा। अब देखो, सबसे पहले चूंकि हम यहाँ जो शक्ति संतुलन व्यवस्था है ये प्रथम मॉडल या प्रतिमान बताया है माँर्टन कैपलान ने, तो इसकी मैंने थोड़ा डिटेल्स यहाँ नोट इसलिए की है जिससे कि आप शक्ति संतुलन व्यवस्था को अच्छे समझ सकें। क्यों समझ सकें? क्योंकि वास्तविक रूप में जो शक्ति संतुलन व्यवस्था का मॉडल है वह मॉडल ही लोकप्रिय मॉडल है, इसलिए इसके बारे में मैंने जो महत्वपूर्ण बातें हैं, जो महत्वपूर्ण इसकी बातें हैं वो नोट कर दी हैं। या शक्ति संतुलन व्यवस्था के मॉडल के जो छह मूल नियम हैं, जिन नियमों को एग्जाम में अक्सर पूछ लिया जाता है, वो छह नियम मैंने नोट कर दिए, मैं इनको समझाऊंगा। पहले इधर आइएगा, ध्यान दें बेटा, देखिएगा। अब जो छह मॉडल हैं माँर्टन कैपलान के अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था के अंतर्गत, वो छह मॉडल में सबसे पहले तो ये ध्यान देंगे कि प्रथम मॉडल और दूसरा मॉडल, मतलब एक नंबर और दो नंबर जो मॉडल है, इनको इन्होंने वास्तविक रूप में हम कहेंगे कि ये ऐतिहासिक प्रतिमान कहलाती है या ऐतिहासिकता के आधार पर ये प्रतिमान दिए। मैंने यहाँ लिखा है ए मतलब ऐतिहासिक, ये ऐतिहासिकता के आधार पर प्रतिमान दिए। कौन कौन सा? शक्ति संतुलन व्यवस्था और शिथिल द्विध्रुवीय व्यवस्था, शिथिल दो द्वि दो ध्रुवीय व्यवस्था। ये दोनों जो मॉडल है, प्रतिमान है, वो वास्तविक रूप में ऐतिहासिकता के आधार पर दिए गए हैं। बाकी जो चार बचे हैं शेष, नंबर तीन, चार, पाँच और छह, एक दो तीन चार हो गए, ये चारों क्या है? परिकल्पित हैं। क्या है ये चारों? मैंने लिखा है परि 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 परि, मतलब ये चारों परिकल्पित हैं और ये दो ऐतिहासिक हैं। ये प्रतिमान दो हैं जो तो ऐतिहासिक हैं और ये चार परिकल्पित हैं। ये भी आपको ध्यान में रखना है, इसके ऊपर भी एग्जाम में किसी भी रूप में प्रश्न पूछा जा सकता है। मैं पहले ये बात समझा रहा हूँ। अब बेटा हम एक एक प्रतिमान की बात करते हैं। प्रतिमान नंबर एक जो कि ऐतिहासिक प्रतिमान है, मैंने लिख दिया यहाँ पर ऐतिहासिक, ऐतिहासिक, परिकल्पित, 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 परिकल्पित। नंबर एक, पहला मॉडल ले रहे हैं हम, शक्ति संतुलन व्यवस्था। मतलब माँर्टन कैपलान ने अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था का जो प्रथम प्रतिमान दिया है, प्रथम मॉडल दिया है, वह है शक्ति संतुलन व्यवस्था का प्रतिमान। नोट करें, शक्ति संतुलन व्यवस्था का प्रतिमान। आप इसी तरीके से इसका डायग्राम बनाएंगे, शक्ति संतुलन प्रतिमान। बेटा शक्ति संतुलन प्रतिमान में क्या होता है कि इसमें पांच या छह शक्तिशाली देशों के मध्य शक्ति संतुलन की व्यवस्था रहती है। मतलब शक्ति संतुलन व्यवस्था के अंतर्गत हम कहेंगे कि विश्व के अंतर्गत पांच छह शक्तिशाली जो राष्ट्र राज्य होते हैं उन देशों के मध्य शक्ति संतुलन की व्यवस्था रहती है। मतलब यहाँ पांच छह राष्ट्र राज्यों में शक्ति का संतुलन बना रहता है, बैलेंस ऑफ पावर बना रहता है। और जब तक शक्ति का संतुलन बना रहता है तब तक युद्ध नहीं होते हैं, और जैसे ही शक्ति संतुलन बिगड़ता है वैसे ही विश्व युद्ध होते हैं। जैसे कि प्रथम विश्व युद्ध हुआ, प्रथम विश्व युद्ध इसलिए हुआ क्योंकि वास्तविक रूप में 1914 तक आते आते शक्ति संतुलन व्यवस्था का प्रतिमान कमजोर पड़ गया था। शक्ति संतुलन का प्रतिमान कमजोर पड़ गया था और शक्ति संतुलन के स्थान पर शक्ति असंतुलन उभर कर सामने आ गया था, जिसके कारण प्रथम विश्व युद्ध हुआ। क्या हुआ? प्रथम विश्व युद्ध हुआ। नोट करना है। और मैं फिर बता रहा हूं यहां एक बात और कि शक्ति संतुलन, शक्ति संतुलन व्यवस्था प्रतिमान से ही दो प्रतिमान निकलते हैं, एक तो शिथिल द्विध्रुवीय व्यवस्था और दूसरा कठोर द्विध्रुवीय व्यवस्था। ये दोनों भी शक्ति संतुलन व्यवस्था प्रतिमान से ही निकलते हैं। भले ही इसको नंबर एक, नंबर दो, नंबर तीन कहा गया है, लेकिन ये निकलते इसी से हैं। क्यों? क्योंकि जैसे ही शक्ति संतुलन व्यवस्था का प्रतिमान कमजोर पड़ता है, उसे ही, उसके आधार पर ही शिथिल द्विध्रुवीय व्यवस्था उभर कर सामने आती है। इसमें क्या होता है, ये दो नंबर प्रतिमान हो गया कि दो महाशक्तियों गुटों के साथ कुछ अन्य अंतर्राष्ट्रीय कर्ताओं की उपस्थिति हो जाती है यहाँ। अर्थात यहाँ पर वास्तविक रूप में दो महाशक्ति दो गुट तो होते हैं, लेकिन इसमें कुछ अन्य अंतर्राष्ट्रीय कर्ताओं की उपस्थिति भी हो जाती है। जैसे उदाहरण के रूप में संयुक्त राष्ट्र संघ, आप स्वयं देखेंगे हमारे यहाँ उन्नीस सौ पैंतालीस में संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना की गई दुनिया के अंतर्गत यूएनओ, और इसके बाद में नाम मतलब गुट निरपेक्ष आंदोलन, गुट निरपेक्षता। तो ये भी जो है वास्तव में अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था के अंतर्गत अंतर्राष्ट्रीय कार्यकर्ताओं के रूप में उभर कर सामने आए। तो ऐसी स्थिति में हम ये कह सकते हैं कि ये शिथिल द्विध्रुवीय व्यवस्था है। इसमें फिर से कह रहा हूँ क्या होता है कि दो महाशक्तियां या गुटों के साथ कुछ अन्य अंतर्राष्ट्रीय कर्ताओं की उपस्थिति रहती है, उपस्थिति रहती है, जैसे कि संयुक्त राष्ट्र संघ और गुट निरपेक्षता। ठीक है बेटा, तो ये ध्यान रखना है। अब इधर आइएगा, फिर तीसरा जो प्रतिमान है वह है कठोर द्विध्रुवीय व्यवस्था। क्या तीसरा प्रतिमान क्या है? कठोर द्विध्रुवीय व्यवस्था, कठोर दो ध्रुवीय व्यवस्था। अब इसमें क्या होता है ध्यान देंगे, दो महाशक्तियों गुटों की उपस्थिति तथा शक्ति श्रेष्ठता। मतलब इस प्रतिमान में माँर्टन कैपलान कह रहे हैं कि दो महाशक्ति या दो गुट की उपस्थिति ही होती है और ये दोनों ही जो है शक्ति की दृष्टि से श्रेष्ठ होते हैं, शक्ति की दृष्टि से श्रेष्ठ होते हैं। जैसे दूसरे विश्व युद्ध के बाद में हमारी जो अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था है वास्तविक रूप में इसी स्थिति में आ गई थी और इसमें हम कहेंगे कि एक तरफ अमेरिका और दूसरी तरफ या दूसरी तरफ सोवियत संघ दो शक्तिशाली राष्ट्रों के रूप में उभर कर सामने आए थे। लेकिन यहाँ क्या होता है, अंतर्राष्ट्रीय संगठन बहुत कमजोर हो जाता है। क्या हो जाता है? अंतर्राष्ट्रीय संगठन कमजोर हो जाता है, जबकि यहाँ पर अंतर्राष्ट्रीय संगठन इतना कमजोर नहीं होता है। यहाँ पर अंतर्राष्ट्रीय संगठन बिल्कुल कमजोर हो जाता है। जैसे अंतर्राष्ट्रीय संगठन में हम नाम लेंगे संयुक्त राष्ट्र संघ का, मतलब यहाँ अंतर्राष्ट्रीय संगठन कमजोर हो जाता है और वो युद्धों को रोकने में बिल्कुल असमर्थ होता है। इसे कहेंगे कठोर द्विध्रुवीय व्यवस्था, जो कि परिकल्पित है, ये परिकल्पित है, ठीक है, ये दोनों ऐतिहासिक है, ये परिकल्पित है। तीन हो गए। अब इधर आइए, माँर्टन कैपलान के अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था के छह मॉडल में चौथा मॉडल है, यहां भी नोट करेंगे morton kaplan, मैंने शॉर्ट में लिखा है morton kaplan के अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था के छह मॉडल। तो इसमें चौथा मॉडल आ रहा है जो कि परिकल्पित है, परिकल्पना के आधार पर दिया गया है। ये है सार्वभौम व्यवस्था। क्या नाम है? सार्वभौम व्यवस्था। बेटा इसमें क्या होता है कि एक अंतर्राष्ट्रीय संघात्मक व्यवस्था की स्थापना होती है। इसमें एक अंतर्राष्ट्रीय संघात्मक व्यवस्था की स्थापना होती है, अर्थात यहाँ वास्तविक रूप में एक सार्वभौमिक कार्यकर्ता शक्तिशाली के रूप में उभरकर सामने आता है और यहाँ वास्तविक रूप में एक फेडरल सिस्टम संघात्मक व्यवस्था की स्थापना की जाती है, जिसमें जो राष्ट्र राज्य होते हैं वो प्रादेशिक इकाइयों के रूप में नहीं रहते हैं बल्कि क्रियात्मक इकाइयों के रूप में कार्य करते हैं। मतलब जो राष्ट्र राज्य होते हैं वो प्रादेशिक इकाई के रूप में कार्य नहीं करते हैं बल्कि क्रियात्मक इकाइयों के रूप में कार्य करते हैं। अर्थात यहाँ वास्तविक रूप में एक, एक अंतरराष्ट्रीय संघात्मक व्यवस्था की की जाती है। फिर से बोल रहा हूँ, एक अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था, एक अंतर्राष्ट्रीय संघात्मक व्यवस्था की स्थापना हो जाती है और इसमें एक सार्वभौमिक कार्यकर्ता शक्तिशाली के रूप में कार्य करता है। बाकी इसके अंतर्गत जो संघात्मक व्यवस्था होती है, संघात्मक व्यवस्था के अंतर्गत वास्तविक रूप में जो राष्ट्र राज्य होते हैं प्रादेशिक इकाइयों के रूप में काम नहीं करते, फिर बोल रहा हूं मैं, बल्कि यहाँ क्रियात्मक इकाइयों के रूप में राष्ट्र राज्य देश काम करते हैं। इसको कहते हैं सार्वभौम व्यवस्था। इसके बाद में पांचवें नंबर पर आती है, जो कि ये भी परिकल्पित है, श्रेणीबद्ध व्यवस्था। नोट कीजिएगा, श्रेणीबद्ध व्यवस्था पांचवा प्रतिमान है। इसमें क्या होता है, एक महाशक्ति के अधीन संगठित व्यवस्था, मतलब यहाँ वास्तविक रूप में एक महाशक्ति के अधीन संगठित व्यवस्था हो जाती है। अर्थात इसमें क्या होता है कि एक महाशक्ति पूरे विश्व के ऊपर अपना आधिपत्य जमा देती है और ये जो आधिपत्य जमाया जाता है वो आधिपत्य दो प्रकार का होता है। एक तो होता है निर्देशात्मक, ये तो जीत के द्वारा होता है, मतलब हम कहेंगे कि युद्ध के आधार पर, और दूसरा है गैर निर्देशात्मक, ये लोकतांत्रिक तरीके से एक महाशक्ति मतलब जो है एक प्रकार से पूरे विश्व को अपने अधीन कर लेती है। दो प्रकार हो गए, निर्देशात्मक और गैर निर्देशात्मक। ये जीत के द्वारा होता है और ये लोकतांत्रिक तरीके से किया जाता है। ये श्रेणीबद्ध व्यवस्था होगी। और इसके बाद में छठा जो है इकाई वीटो व्यवस्था। इकाई वीटो में क्या होता है बेटा, प्रत्येक राज्य के पास प्रत्येक दूसरे के समान शक्ति होती है। वास्तविक रूप में यहाँ प्रत्येक राज्य के पास प्रत्येक दूसरे के समान शक्ति होती है, मतलब सभी राष्ट्र राज्य के पास में अस्त्र शस्त्रों का भंडार होता है, अस्त्र शस्त्रों का भंडार होता है। और जब ये अस्त्र शस्त्रों का अथाह भंडार होता है तो सभी राष्ट्र राज्य यदि एक दूसरे का विरोध करेंगे, एक दूसरे की गलत नीतियों का विरोध करेंगे, तो ऐसी स्थिति में ये इकाई वीटो व्यवस्था स्थिर भी हो जाती है। इकाई वीटो व्यवस्था स्थिर भी हो जाती है। आज की स्थिति यदि हम देखें, उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद में सोवियत संघ का विघटन होता है तो एक ध्रुवीय विश्व व्यवस्था उभरकर सामने आती है। संयुक्त राज्य अमेरिका सुप्रीम पावर बन बैठा था, लेकिन उसके बाद में धीरे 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 अनेकों राष्ट्र राज्य शक्तिशाली के रूप में उभर कर सामने आ रहे हैं, सुप्रीम पावर बनते जा रहे हैं, जिसे कि वास्तविक रूप में बहुध्रुवीय विश्व व्यवस्था की संज्ञा भी दी जाती है। क्या? जिसे कि बहुध्रुवीय विश्व व्यवस्था की संज्ञा भी दी जाती है। बहुध्रुवीय विश्व व्यवस्था का मतलब यह है कि यहाँ पर शक्ति के अनेकों केंद्र हो जाते हैं, और जब शक्ति के अनेकों केंद्र हो जाते हैं और सभी राष्ट्र राज्य जो शक्तिशाली हैं, जो सुपर पावर है, वो एक दूसरे की गलत नीतियों का विरोध करते हैं, तो ऐसी स्थिति में ये जो इकाई वीटो व्यवस्था है या बहुध्रुवीय विश्व व्यवस्था है, ये स्तर भी हो सकती है, ये स्तर भी हो सकती है। ये छह मॉडल हो गए माँर्टन कैपलान के। इसके आधार पर आप अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था को आसानी से समझ सकते हैं। अब बात यहाँ शेष ये रह गई कि शक्ति संतुलन व्यवस्था को थोड़ा व्यापक रूप में लेंगे, इधर आइएगा। शक्ति संतुलन व्यवस्था, शक्ति संतुलन व्यवस्था जो कि पहला प्रतिमान है, जिसे कि हमने क्या कहा है, ये इसका निर्माण ऐतिहासिक आधार पर किया गया है। ये 18वीं और 19वीं शताब्दी में वास्तविक रूप में यूरोप में प्रचलित था, ये यूरोप की तरफ इशारा करता है। और यही जो प्रतिमान है वो एक लोकप्रिय प्रतिमान है। कौन सा? शक्ति संतुलन प्रतिमान। क्योंकि वास्तविक रूप में शक्ति संतुलन प्रतिमान का सबसे अच्छा फायदा ये होता है कि इसके अंतर्गत विश्व युद्ध नहीं हो पाते, और जैसे ही शक्ति संतुलन शक्ति असंतुलन में परिवर्तित हो जाता है वैसे ही विश्व युद्ध होते हैं, जैसा कि प्रथम विश्व युद्ध हुआ और दूसरा विश्व युद्ध हुआ। किस लिए हुआ? शक्ति संतुलन शक्ति असंतुलन में बदलने के कारण। बेटा ध्यान देंगे, लोकप्रिय प्रतिमान है और इसके छह मूल नियम है। मतलब शक्ति संतुलन जो प्रतिमान है, शक्ति संतुलन जो व्यवस्था का प्रतिमान है, इसके छह मूल नियम बताए हैं किसने? माँर्टन कैपलान ने। नोट करेंगे। नंबर एक, प्रत्येक राष्ट्र समझौतों के माध्यम से अपनी क्षमताओं में वृद्धि करता है, युद्ध से नहीं। सबसे पहली बात तो ये है कि यहाँ पर प्रत्येक राष्ट्र, प्रत्येक राष्ट्र, चूंकि अंतर्राष्ट्रीय राजनीति का अभिनेता कौन होता है बेटा, एक्टर कौन होता है, कार्यकर्ता कौन होता है, इकाई कौन होता है, राष्ट्र राज्य होता है, देश होता है। तो प्रत्येक राष्ट्र समझौतों के माध्यम से अपनी क्षमताओं में वृद्धि करता है, युद्ध से नहीं। नंबर एक। दूसरा, राष्ट्रीय हितों को, राष्ट्रीय हितों को सुरक्षा अवसरों को गंवाना नहीं चाहते बल्कि संघर्ष करते हैं। दूसरी जो इसका नियम है वो है कि सभी राष्ट्र राज्य अपने राष्ट्रीय हितों की सुरक्षा करते हैं और राष्ट्रीय हितों की सुरक्षा के अवसरों को गंवाते नहीं हैं बल्कि इसके लिए संघर्ष करते हैं। सभी राष्ट्र राज्य, मैंने आपको पहले बता दिया कि अंतर्राष्ट्रीय राजनीति का अभिनेता तो कौन होता है, एक्टर कौन होता है, राष्ट्र राज्य होते हैं। और अंतर्राष्ट्रीय राजनीति का लक्ष्य क्या होता है? राष्ट्रीय हित। सभी राष्ट्र राज्य अपने राष्ट्रीय हितों की रक्षा का ही तो प्रयास करते हैं। भाई विदेश नीति तय करते तो उसमें यही तो देखा जाता है कि हमारे राष्ट्रीय हितों की रक्षा हो रही है या नहीं। सब राष्ट्र राज्य वास्तविक रूप में अपने राष्ट्रीय हितों को ही ध्यान रखते हैं, अपने राष्ट्रीय हितों की रक्षा के लिए शक्ति वृद्धि का प्रयास करते हैं। तीसरा है, व्यवस्था से किसी भी कार्यकर्ता, किसी भी कार्यकर्ता, कार्यकर्ता कौन होता है? यस, राष्ट्र राज्य होते हैं। व्यवस्था से किसी भी कार्यकर्ता को निकाला नहीं जाता बल्कि विरोधी के समाप्त होने से पहले ही कार्यकर्ता युद्ध को रोक देता है। चार, एक कार्यकर्ता या कार्यकर्ताओं का समूह किसी दूसरे ऐसे कार्यकर्ता या कार्यकर्ताओं के समूह का विरोध करता है, विरोध करेगा ही करेगा। इसके बाद में किसी भी कार्यकर्ता को राष्ट्रोपरि संगठन के सिद्धांतों पर चलने से रोकने के प्रयत्न किए जाते हैं। बहुत महत्वपूर्ण बात है, किसी भी कार्यकर्ता, कोई भी राष्ट्र राज्य हो, किसी भी कार्यकर्ता को राष्ट्रोपरि संगठन, राष्ट्रोपरि संगठन जैसे संयुक्त राष्ट्र संघ है, है क्षेत्रीय संगठन जैसे सार्क, आसियान है, तो इसमें क्या करते हैं, किसी भी कार्यकर्ता को राष्ट्रोपरि संगठन के सिद्धांतों पर चलने से रोकने के प्रयत्न किए जाते हैं। मतलब राष्ट्रोपरि जो संगठन होते हैं जैसे सार्क, आसियान, दुनिया भर के संगठन हैं, वो किसी भी कार्यकर्ता को राष्ट्रोपरि संगठन के सिद्धांतों पर चलने से रोकने के प्रयत्न किए जाते हैं। मतलब राष्ट्रोपरि संगठन के सिद्धांतों पर चलने से रोकने के प्रयत्न किए जाते हैं। किसके द्वारा? किसी भी कार्यकर्ता को। क्या बोल रहा हूं मैं? किसी भी कार्यकर्ता को, मतलब किसी भी राष्ट्र राज्य को राष्ट्रोपरि संगठन के सिद्धांतों पर चलने से रोकने के प्रयत्न किए जाते हैं। आज मुझे बताइएगा कि संयुक्त राष्ट्र संघ के नियमों का कौन सा राष्ट्र राज्य ईमानदारी से पालन करता है? कोई भी तो नहीं करता है।
और छठा है, <clears throat> किसी भी हारे हुए, किसी भी हारे हुए या कमज़ोर किए गए कार्यकर्ताओं को व्यवस्था में पुनः शामिल करना होता है। बहुत महत्वपूर्ण बात है, किसी भी हारे हुए या कमज़ोर किए गए कार्यकर्ताओं को, कार्यकर्ता कौन होता है अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में, राष्ट्र राजनीति होते हैं, कार्यकर्ताओं को व्यवस्था में, अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था में पुनः शामिल करना होता है। ये शक्ति संतुलन व्यवस्था के छह नियम बताए माँर्टन कैपलान ने। इन छह नियमों को आप नोट करेंगे, क्योंकि इन छह नियमों के ऊपर भी किसी भी रूप में आपसे एग्जाम में प्रश्न पूछा जा सकता है कि भी शक्ति संतुलन व्यवस्था प्रतिमान के छह नियम बताइए, जो कि माँर्टन कैपलान ने बताए। तो छह नियम आप नोट कीजिएगा। यहाँ मैंने अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था दृष्टिकोण के जो सैद्धांतिक मान्यताएं होती चार, वो मैंने नोट कर दिए हैं। और यहाँ माँर्टन कैपलान इस व्यवस्था के पांच तत्व बताए, पांचों तत्व भी नोट कर दिए हैं। और शक्ति संतुलन व्यवस्था प्रतिमान के जो छह मूल नियम है वो छह मूल नियम भी मैंने नोट कर दिए हैं। और इसके बाद में माँर्टन कैपलान के अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था के जो छह मॉडल है वो छह मॉडल के लिए मैंने यहाँ पर पूरा का पूरा डायग्राम बना दिया है और इसकी जो मूल मूल महत्वपूर्ण बातें हैं वो सब मैंने नोट कर दिए हैं और एक एक करके समझा दिया है। तो मुझे पूरा विश्वास है कि आप माँर्टन कैपलान के अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था के सिद्धांत को अच्छे से समझ गए होंगे। यस बेटा, okay, thank you very much, thank you very much.